पहला सवाल दोस्तों, शिंजो आबे हाल ही में मारे गए थे। आपको बताना है कि वो नीचे दिए गए देशों में से कौन से देश के राष्ट्रपति रह चुके हैं। जापान, चाइना, इंडोनेशिया और साउथ कोरिया। सही जवाब है जापान। वो एक स्पीच दे रहे थे, द लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी उनकी पार्टी का नाम था, और इसी दौरान एक व्यक्ति ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी। वो जगह जहाँ पे उनको मारा गया था वो जापान की ही एक नैरा सिटी शहर है, वहाँ पे उनको मारा गया था। दूसरा क्वेश्चन, जीएसटी। दोस्तों, इंडियन नेशनल फ्लैग जो बनाया जाता है, फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है कि इसके ऊपर जीएसटी लगेगी, इनमें से कितनी लगेगी? अट्ठारह परसेंट, बारह परसेंट, पाँच परसेंट या ज़ीरो परसेंट? सही जवाब है ज़ीरो परसेंट, क्योंकि इंडियन नेशनल फ्लैग को बनाना वो चाहे कैसे भी बने, मशीन से बने, हैंड से बने, कॉटन से बने, सिल्क वूल, खादी, किसी से भी बने, उसके ऊपर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा, उसे उससे बाहर रखा गया है। तीसरा सवाल, एक मिशन वात्सल्य नाम से योजना आई है, स्कीम आई है, हमें बताना है कि वो इनमें से किसने लागू की है। Women and child development, education, MSME और ministry of commerce and industry. सही जवाब है ministry of women and child development. ये एक अम्ब्रेला स्कीम है जिसके अंदर फंड्स जारी किए जाएंगे इसको आगे बढ़ाने के लिए, और डब्ल्यूसीडी यानी कि वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट इसको पूरा करेगी। अगला सवाल है कि एक रिपोर्ट आई है 2022 की वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स की, उसमें हमें बताना है कि भारत कब चाइना को सरपास करके सबसे घनी आबादी वाला देश बन जाएगा, 2023 तक, 24 तक, 26 तक या 2030 तक। सही जवाब है 2023 तक। और एक आंकड़े के अनुसार ये भी बताया गया है कि 2030 तक इस पूरे वर्ल्ड में पॉपुलेशन साढ़े आठ सौ करोड़ हो जाएगी। और एक और आश्चर्यचकित कर देने वाला आंकड़ा आया है कि 2050 तक यह आंकड़ा 1000 करोड़ तक पहुंच सकता है पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन।
उड़ी बाबा। अगला सवाल है, दो टर्म आई हैं ओ ए एल पी और एच ई एल पी। हमें बताना है कि ये किस विषय से जुड़ी हुई है, कोल, ऑयल, ऑटोमोबाइल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑयल। एच ई एल पी की फुल फॉर्म है hydrocarbon exploration and licence policy और ओ ए एल पी की फुल फॉर्म है ओपन एक्रीज लाइसेंसिंग प्रोग्राम।
अगला सवाल दोस्तों, एक साइट आई है एंशंट बुद्धिस्ट जिसका नाम है कनगनाली। वो हमें बताना है कि इनमें से कहाँ पर वो स्थित है। आंध्र प्रदेश में है, कर्नाटक में है, पंजाब में है या फिर बिहार में है। आप भी गेस कर सकते हैं। इसका सही जवाब है कर्नाटका। कर्नाटक में एक बहुत ही पुरानी बुद्धिस्ट साइट मिली है, भीमा रिवर के पास वो स्थित है। जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, अब वो उस पर काम करेगी, उसका संरक्षण करेगी, कंजर्वेशन करेगी। अगला सवाल, सिंगलीला एक नेशनल पार्क है, ये हमें बताना है कि यहाँ पे वो कौन से राज्य में स्थित है। हिमाचल प्रदेश में, वेस्ट बंगाल में, उत्तराखंड में या फिर सिक्किम में। सिंगालीला नेशनल पार्क काफ़ी सुर्खियों में रहा है। इसका सही जवाब है वेस्ट बंगाल।
यह वेस्ट बंगाल का सबसे सुरक्षित कहा जाने वाला इलाका है, जिसके अंदर 20 लाल रंग के दुर्लभ पांडा, जो एक जानवर होता है, उसको छोड़ा जाएगा, उसका संरक्षण किया जाएगा, उनकी केयर की जाएगी। बहुत ही दुर्लभ जीव है पांडा। अगला सवाल दोस्तों, अजीतनाथ जैन टेम्पल एक जैन धर्म के तीर्थंकर का एक बहुत पुराना मंदिर है, वो कहाँ पे पाया गया है? महाराष्ट्र में, गुजरात में, बिहार में या फिर उत्तर प्रदेश में? इसका सही जवाब है गुजरात। यह तीर्थंकर का होली जो टेम्पल है ये गुजरात में पाया गया है। इसको और दूसरे जगहों से जोड़ने के लिए एक लगभग 3000 करोड़ का रेलवे प्रोजेक्ट भी यहाँ पे शुरू किया जाएगा, जो 2026-27 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। अगला सवाल, इंडिया में एक मंकी पॉक्स एक बीमारी है, उसका पहला केस पाया गया था, वो कौन से स्टेट या फिर यूटी में पाया गया है, ये हमें बताना है। यूपी में, केरला में, सिक्किम में या पंजाब में? इसका सही जवाब है केरला में। केरला में एक 35 साल के व्यक्ति में ये लक्षण पाए गए। National virology institute in Pune में उसको भेजा गया, उसको टेस्ट किया गया और बीमारी का पता लगाया गया। यह बीमारी स्मॉल पॉक्स चेचक से जुड़ी हुई मिलती जुलती है। आखिरी जो सवाल है वो हमें बताना है कि भारत का कौन सा राज्य दुनिया के सबसे महान जगहों में से एक लिया गया है 2022 की रिपोर्ट के अनुसार टाइम मैगजीन द्वारा। कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या राजस्थान? सही जवाब है केरला। यूनेस्को ने कहा है कि केरला जो है 2022 का सबसे खूबसूरत स्थान है। इसमें अहमदाबाद सिटी को भी इंक्लूड किया गया है अब की बार।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ। नहीं अच्छे लगे तो डिसलाइक भी कर दीजिए। Thank you. The miscellaneous Guru, see you soon.